स्टूडेंट, यदि आपने इस वीडियो को इसलिए क्लिक किया है कि इस वीडियो से मुझे एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन मिलने वाला है, तो हंड्रेड परसेंट आपने सही वीडियो को क्लिक किया है। इससे डरना नहीं है, इस वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर ध्यान से देखिएगा तो आपका कंसेप्ट के साथ साथ ऑब्जेक्टिव का जितने भी क्वेश्चन है वो क्लियर होते जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो पर अगर आप नए आए हैं, पहले बार आए हैं हमारे चैनल पर, तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अगला वीडियो देख लेते हैं। ये जो है पार्ट, ये मेरे वीडियो का पार्ट नंबर सिक्स है। कितना है? पार्ट नंबर सिक्स है। इससे पहले बहुत सारे वीडियो बन चुका है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पीछे हो चुका है। अगर नहीं देखे हैं, जैसे कि ये देखिए ग्यारह बारह तेरह में ये सारे क्वेश्चन पूछा हुआ है। ये सारे वीडियो जो है पहले का है। ये अगले वीडियो, अगर पीछे वीडियो जो छूट चुका है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर विजिट करके सारे वीडियो को जा करके देख लेंगे कि ताकि आपका सारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आज के हम लोग इस वीडियो में ये सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में आने वाला हो। तो देख लीजिए ये क्वेश्चन क्या कहता है, इसको ध्यान से एक बार देख लीजिए। थोड़ा सा बैकग्राउंड थोड़े से चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे ये क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। कह रहा है कि परिमेय और अपरिमेय का, यानी परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल डैश डैश होता है। यानी परिमेय का और अपरिमेय का अगर गुणा होगा तो क्या होगा संख्या, वो भी संख्या अपरिमेय ही होगा, इसमें कोई शक नहीं है। जाके फटाक से अपरिमेय ही लिख दीजिएगा, ऑप्शन बी सही है। जाते उसमें डाल देना है फटाक से, आंख उनके कोई दिखना नहीं है। ठीक है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है कि गुणा होगा तो क्या होगा, अपरिमेय ही होगा। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका। फिर कह रहा है किसी विभाजन प्रक्रिया में यदि a बराबर बी क्यू प्लस are, तब r का मान डैश डैश होता है। तो तब जो है r का मान या तो जीरो हो सकता है या जीरो से बड़ा हो सकता है ना। तो क्या होता है, जैसे कि r ऐसे लिखते हैं ना कंडीशन, जो सॉरी यहाँ पे जीरो बड़ा या बराबर होता है किससे, r से। तो यहाँ पे ये कंडीशन फॉलो करेगा तो क्या हो जाएगा, अद्वितीय हल हो जाएगा। यानी ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का सही जवाब हो रहा है। अब देखिए वास्तविक संख्या मूल रूप से डैश डैश प्रकार के होते हैं। तो वास्तविक संख्या जो है मूल रूप से दो होते हैं। क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के। कितने यहाँ पे रूप से दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन ए जो है सही जवाब है इस क्वेश्चन का। देखिए आप लोग ऑप्शन देख करके आप लोग जो है क्लिक मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑप्शन जो है गलत है, क्योंकि पूछे पीछे वाला क्वेश्चन में हम लोग उसको बताए थे कि कौन कौन से गलत हो गया था, तो वो ऑप्शन पर नहीं ध्यान देना है। जो मैं बोल रहा हूँ, जो मैं टिक कर रहा हूँ, उसको ध्यान से देखना है, ठीक है। यहाँ पे फिर कह रहा है किसी परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार डैश डैश कहलाता है यदि हर का गुणनखंड टू एम, यहाँ पे टू एम गुणे क्या है, तो यानी फाइव के पावर एन के रूप का होता है, तो एम एन ऋणात्मक पूर्णांक है। तो अगर इस तरह का कंडीशन जब दिया रहेगा तो वो क्या होगा, शांत होगा। क्या होगा, शांत होगा। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अब देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है कि रूट थ्री और रूट बारह, तो आप लोग जानते हैं कि रूट थ्री अपरिमेय संख्या है, पर बारह भी अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो ये क्या होगा ये हमें बताना है, डैश डैश संख्या होगा। तो इसको हम लोग पहले काटेंगे, तीन यहाँ पे तीन एकम तीन, रूटे में रहने दीजिए कोई दिक्कत नहीं है, और तीन चौके बारह, तो चार बार में कट गया, यानी वन। अब वन का वर्गमूल तो वन निकल जाता है और चार का वर्गमूल दो निकल जाता है, तो एक बट्टा दो क्या होता है, परिमेय संख्या होता है। तो इसलिए ऑप्शन ए सही जवाब है इस क्वेश्चन का। अगर रटिएगा तो फंसिएगा, ज़्यादा नंबर नहीं लेके आ सकते हैं। तो ज़्यादा नंबर लाना है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको समझा समझा के एक एक पॉइंट मैं बताने वाला हूँ। अब जो है यहाँ पे एक बट्टा रूट थ्री डैश डैश संख्या है, तो एक बट्टा जो है थ्री डैश डैश संख्या है, तो एक बट्टा थ्री जो होता है क्या दे रखा है यहाँ पे, अपरिमेय। देखिए यहाँ पे बी में ऑप्शन का दे रखा है, कह रहा है अपरिमेय संख्या है। चलिए इसको बात को मान लीजिए एक बार, मानने में कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे आ गया है उनासी नंबर। उनासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, रूट थ्री एक है डैश डैश संख्या, तो जब भी इसका जो है रूट थ्री आ जाए तो बिना देखे अपरिमेय पर क्लिक कर देना है, यानी ऑप्शन सी सही होगा, अपरिमेय संख्या। यहाँ पे फिर कह रहा है यदि भाग एल्गोरिथम ए बराबर बी क्यू प्लस are में ए बराबर बहत्तर और बी बराबर नौ हो तो आर डैश डैश होगा।
तो जब इस तरह का संख्या आएगा तो आर क्या होगा ये हमें बताना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे ए की संख्या क्या दे दिया है बहत्तर, तो बहत्तर लिखेंगे और इसमें भाग देंगे कितना से नौ, तो नौ आठे बहत्तर यानी कट गया, तो यानी बहत्तर में से बहत्तर गया क्या आ गया जीरो। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी जो है जीरो है, तो इसलिए ऑप्शन डी सही जवाब है इस क्वेश्चन का। देखिए समझ के पढ़ लीजिएगा ना, तो जाते आप क्वेश्चन को फट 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 मार दीजिएगा, और जब आप समझ के पढ़बे नहीं कीजिएगा तो क्या मारिएगा, ठीक है। तो समझ के पढ़िए ना एक बार, समझाने के लिए हम हैं, फ्री में पढ़ा रहे हैं तो आपका दिक्कत है जी बाबू। चलिए अब बाईस बट्टा सात एक है, देखिए पाई का वैल्यू होता है बाईस बट्टा सात, तो पाई एक अपरिमेय संख्या होता है, पर बाईस बट्टा सात क्या हो जाता है, परिमेय संख्या हो जाता है। यहाँ पे ऑप्शन ए सही जवाब है इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन के ओर बढ़ते हैं, देखते हैं बिरासी तिरासी चौरासी ये सारा क्वेश्चन क्या हो रहा है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को बिरासी वाला क्वेश्चन देखिए, रूट थ्री और माइनस में एगो दे दिया है, एगो प्लस में दे दिया है, तो माइनस प्लस तो दिया है, ये ठीक है, ठीक है, यहाँ तक ठीक चल रहा है। पर यहाँ पे जैसे गुणा होगा तो यहाँ पे ए और माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला देखे हैं ना, तो वही कारनामा यहाँ हो जाएगा थ्री और प्लस रूट, सॉरी प्लस नहीं होगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा थ्री ओवर रूट, यहाँ पे देख लीजिए हो जाएगा आपका थ्री और माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर। और जब स्क्वायर से क्या होता है रूट कटता है, तो जब रूट हट जाएगा तो क्या हो जाएगा ये संख्या, ये संख्या हो जाएगा आपका परिमेय संख्या। मान लीजिए तीन तीन का नौ हो गया और माइनस रूट थ्री हट गया तो रूट कट गया तो क्या बच जाएगा खाली थ्री, तो थ्री में से नाइन में से कितना जाएगा यहाँ पे आपका सिक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक परिमेय संख्या हो जाएगा। तो ऑप्शन सी का हो गया सही हो गया इस क्वेश्चन का। अब यहाँ पे देख लीजिए भाज्य बराबर डैश गुणे भागफल प्लस शेष होता है, तो भाज्य बराबर भाजक होता है जी, भाजक, तो भाजक सही होगा इस क्वेश्चन का जवाब, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेष। तो ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का सही जवाब है, ऑप्शन ए को क्लियर कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं पंद्रह बट्टा रूट अंदर पंद्रह बट्टा तीन आ रहा है, तो इसका सही जवाब जो है क्या हो रहा है, कॉल आ रहा है, ठीक है। इसको हम लोग बाद में देख लेंगे। देखिए आपका भी वीडियो इधर उधर भागता होगा तो इधर उधर भगा देते हैं, तो वैसे मत कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। यहाँ पे पंद्रह रूट पंद्रह बट्टा थ्री एक डैश डैश परिमेय डैश डैश संख्या है, तो अगर इस तरह का संख्या है तो क्या होगा, अपरिमेय होगा, क्योंकि अगर तीन पाँच पंद्रह कर दे रहे हैं तो पाँच भी क्या हो जाएगा, पाँच भी तो एक अपरिमेय संख्या है ना। अगर काट भी देते हैं तीन से पाँच को तो क्या हो जाएगा, वो भी तो अपरिमेय होगा, पाँच तीन पंद्रह तो पाँच भी क्या हो गया, अपरिमेय। तो इसलिए ऑप्शन सी जो है सही जवाब है इस क्वेश्चन का। फिर कह रहा है परिमेय संख्या तीन के पावर सॉरी दो के पावर थ्री और पाँच के पावर, तो बोले थे ना कि जहाँ भी आपको दो और पाँच मिल जाए, चाहे खाली दो के पावर कितना हो मिल जाए, चाहे खाली पाँच के पावर कुछ भी मिल जाए, तो क्या होगा, तो वो जो है शांत हो जाता है। क्या हो जाता है, शांत हो जाता है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको समझ में आया है तो आपको एक लाइक करने में कुछ नहीं जाता है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।